गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं हूँ राहुल और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ टॉप ऐसे फाइब रूट्स जिसके शुरू होने के बाद जो दो मेजर सिटीज हैं उनके बीच का टाइम काफी कम हो जाएगा और मुस्ट रब्दा रूट कुछ कंप्लीट हैं क तो उनका कुछ पॉर्शन मतलब जल्दी कम्प्लीट होने बाला है और उसके बाद हम देखेंगे कि किस तरह से वो रूट काफी यूसफुल हो जाएगे हमारे लिए अभी हम देखते हैं सबसे पहला रूट जो कि है जबलपूर से लेकर सिकंद्राबाद के बीच तो यहां भी नैनपूर से बाला घाट के बीच का कुछ सेक्शन बाकी है जिसके बाद यह पूरी लाइन ब्रॉडगेज लाइन हो जाएगी और इस पर ट्रेंग चल सकती है और यहां जो आप साइट में टाइम टेबल देख रहे हैं एक इमेजनरी टाइम टेबल है यह मैंने एक इम 253 किलो मीटर का और अगर हम सफर जैसी ट्रेन अगर इस पर चलती है क्योंकि मैंने बुला इमेजनरी है 70 की एवरेंज स्पीट से तो इसमें 12 घंटे में हम जवलपूर से सिकंदराबाद पहुंच सकते हैं यह देखते हैं कि अभी करेंट में कैसे हम जाते हैं सिकंदराबा से जवलपूर तो अभी हमको यहां से बारंगल से नापपूर और इटार्शी से जवलपूर जाना पड़ता है और यह तक्रीवन 1119 किलो मीटर का रूट होता है यहां पर 853 यहां पर 1119 है 18 घंटे 50 मिनिट लगता है और काफी लंबा हमको जाना पड़ता है यानि तक्रीव हम यहां पर देख सकते हैं 200 किलो मीटर लंबा हमको यह रूट पड़ता है तो सिर्फ इतना पूर्शन कंप्लिट होने पर मैंपूर से लेकर बाला घाट तक यह 985-885 किलो मीटर का रूट कंप्लिट हो जाएगा चलिए बढ़ते हैं अगले रूट पर यह है हमारा पूने से लेकर इंदौर का तो हम सब जानते हैं कि अभी अगर हम देखें कि खंडवा से सनावत तक ब्रॉट गेज लाइन का काम चल रहा है और 80% 90% यह काम पूरा हो चुका है सनावत से महु तक यह काम अभी होना वाकी है जिसके लिए नियूस आई थी मैंने रेलियोड में आपको बताया था कि यह 2020 में चालू होका और तक यहां पर मीटर गेज ट्रेन चलती रहेगी बीच का कुछ पोशन हेरिटेजरन के लिए भी रिजर्व रखा गया है तो यह इस तरीके से इंदौर से पूने हमारा 760 किलोमीटर पढ़ता है और यह यह भी एक इमेजनरी ट्रेन है मैंने सताबदी बनाई है इस जगए और अगर सताबदी 90 की एवरी स्पीट पर चले तो साड़े आठ घंटे में पहुचेगी काफी ज्यादा है पर इमेजनरी है तो आप कुछ भी इमेजन कर सकते हैं आपर तो अब हम देखते हैं कि फिलाल में हम कैसे जाते हैं तो अभी आप देखेंगे कि हमको 17 घंटे लगते हैं 962 किलो मिटर पड़ता है और पूने से हम कल्यान, कल्यान से बलसाड, बलसाड से सूरत, बड़ोधरा, रतलाम, उज्यन ऐसे होते हुए आते हैं यहाँ पर अगर हम रतलाम से सीधे इंदोर आएं तब भी इस में तकरीवन 50-60 किलो मिटर की कम ही आती है जिससे कम से कम एक से सवा घंटा हमारा आराम से बचता है तो अगर हम यहाँ से कंपेर करें तकरीवन 200 किलो मिटर का फर्क पड़ा है तो यह लाइन भी निकट भविस में जल्द ही पूरी होने वाली है तीसरा रूट हम लेते हैं नादेड से इंदोर तक तो इसमें जो मैंने आपको बताया था कि खंडवा से महु वाला सेक्शन भी कवर होगा प्लस खंडवा से अक क्यावन किलो मिटर का और 65 की अगर एवे स्पीट से हम चलें तो साड़े आठ घंटे में हम नादेड से इंदोर पहुच जाएंगे इवने शॉर्ट रूट इसलिए होता है ताकि आप मैं पाराम से देख सकें जो लॉंग डिस्टेंस ट्रेंस हमारी चलेंगी या जो पांदेड से अकूला जाते हैं अकूला से हम नार खेड जा सकते हैं बढ़नेरा होते हुए अमरावती होते हुए उसके बाद इटार सी से भोपाल और भोपाल से या तो तारेट इंदोर आ सकते हैं बाई जो जैन इंदोर आ सकते हैं तो इस तरीके से फिलाल में अगर हम ब यहां पर आ जाता है मतलब यह लाइन जब तयार हो जाएगी तो हमारा साड़े 400 किलोमेटर का एक जो प्राउंट्रिप होता है वो बचेगा अगला रूट है भोपाल से कोटा या हम इसको भोपाल से जैपुर भी मान सकते हैं और यह एक नई रेल लाइन है जो रामगंज मंडी से जालाबार तक कंप्लीट हो चुकी है और जालाबार से ब्यावरा राजगड़ और ब्यावरा राजगड़ से बैरागड़ यानि संत अरिदास नगर भोपाल होती हुए जाएगी और इस तरीके से भोपा में देखें जो अभी एक हमसफर चलती है जो भोपाल से बीना और बीना से फिर गुना और गुना से फिर कोटा जाती है और इस तरह से यह 442 किलो मीटर का पड़ता है तो यहाँ पर यह है 340 और 442 तकरीवन 102 किलो मीटर का एक्स्ट्रा हमारे उपर ट्रिप पड़ता है और उमीद है कि आने वाले 2-3 साल के अंदर या 4 साल के अंदर हम इस लाइन को कंप्लिट होता हुआ देख सकें क्योंकि अब रेलवे में जो भी डवलप्मेंट होता है वो स्टेट के कॉपरेशन से होता है पीपीप मॉडल से होता है और अगर स्टेट उस पर ज़्यादा ध्य रूट को यह भी काफी पोटेंशल रूट है एंदाबास से उदाइपुर सिटी और हम यहाँ पर पहले मीटर गेज लाइन चलती थी जिसको काफी समय पहले बंद कर दिया गया था और यहां मैप में देख सकते हैं कि जो रैड रैड एरिया है वो ब्राट गेज हो चुका ह तो इस तरह से उदाइपुर से एंदाबाद तकरीबन 298 किलोमीटर पढ़ता है मतलब 300 किलोमीटर पढ़ता है चुकि यह मीटर गेज लाइन थी से तेरा घंटे लिखा है और अगर हम नॉर्मल वे मिलें तो इसको 6-7 घंटे लगेंगे इस रूट को कंप्लीट करने में य हम अभी की बात करें और अहमदवास से हमको उदाइपुर सिटी जाना हो तो डारेक्ट कोई ट्रेन नहीं है मावली जंक्शन तक ट्रेन है उसके आज वो नातवारा निकल जाती है और यह हमको 621 प्लस अगर मावली से उदाइपुर जोड़ने तो यह तकरीवन 670 मतलब दुगने से भी जादा अभी हमको घूंके जाना पड़ता है यहां पर पहुंचने के लिए तो होफ़ली यह भी आने वाले दो-तीन साल के अंदर कंप्लिट हो जाएगा तो इस तरह से इस वीडियो को बनाने का मेरा परपर्स यह था कि आपको बता सकें कि रेल्वे क डवलप्मेंट में क्या चल रहा है और इन फूचर हमको कौन-कौन से शॉर्टस रूट मिलने वाले हैं यह इस वीडियो का पार्ट वन था अगर आपको यह पसंद आया आप कमेंट करके मुझे बताईए आपकी नजर में कोई शॉर्ट रूट हो वह भी बताईए फिर मैं जो अगला वीडियो बनाऊंगा उसमें उसको इंक्लूट करने की कोशिस करूँगा और साथ ही हमारे चैनल के 80 सब्सक्राइबर हो गए हैं तो होफुली जल्दी 100 सब्सक्राइबर होंगे तो मैं आपसे आसा करता हूँ कि अगर आपको यह पसंद आया तो वीडियो को अनलेसिस रहते हैं रेलबी के बजटस से रिलेटेड या रेलघ्रै या नॉर्मल रेल फैनिंग के जो हमारे वीडियो रहते हैं ट्रेइंड को मैंड़ा करना उसके हाइपीड रण को कैप्चर करना उस तरह के वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब कर सकते आज के लिए इत